हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज मार्केट गिरती हुई नजर आई, लगभग 200 पॉइंट वन परसेंट से ज़्यादा की मार्केट गिरती हुई नजर आई। काफ़ी लोग यहाँ पर हताहत होते हुए नजर आए होंगे या दुखी होते हुए नजर आए होंगे कि यहाँ पर आज पोर्टफोलियो में लॉस होता हुआ नजर आया है। ओके, मॉर्निंग में यहाँ पर प्रॉफिट था, आज लॉस होता हुआ नजर आया। तो इस तरीके के व्यूज मार्केट माइंड में चल चल रहे होंगे। बट मैं अगर बताऊं तो मैं यहाँ पर खुश हूँ कि आज मार्केट यहाँ पर गिरता हुआ नजर आया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो हमारे टारगेट थे वो टारगेट और थोड़े बड़े होते हुए नजर आएंगे, इस वजह से मैं खुश हूँ। ओके, और ये अगर थोड़ा सा और ऊपर जाके थोड़ा सा फिर नीचे आता ना तो और थोड़ा सा आनंद आ जाता। क्यों? क्योंकि उस केसेस में और अच्छे टारगेट यहाँ पर आते हुए दिखाई देते। जो मैंने आपको यहाँ पर बताया था, ओके, वो टारगेट तो हमारे अचीव होंगे ही होंगे, बट ये ये तो छोटे से टारगेट है, बड़े टारगेट अभी और अचीव होने बाकी है। तो वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पर मार्केट गिरी है, ओके, और उस सब चीज़ों से रिलेटेड बातें करेंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, रिक्वेस्ट करूंगा इन्वेस्ट फॉर एवर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि इस तरह की वीडियो मिलती रहे। और यहाँ पर देखिए दो वीडियो ऑलरेडी मॉर्निंग में यहाँ पर बना दी गई थी और आपको बताया गया था, और सारे स्टॉक्स पहले ही बता रहा हूँ ताकि ये ना रहे कि कल जब भाग जाए शेयर तो आप कहे कि पहले क्यों नहीं बताए, तो इसलिए एज वेल एज बहुत सारे लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन को हिट नहीं कर रखा, आपसे रिक्वेस्ट है बेल आइकन को हिट कर लीजिए, शायद ऐसा कोई स्टॉक्स आपको मिल जाए हमारी वीडियो के थ्रू कि आपकी जो जिंदगी बदल दे। एज वेल एज बहुत सारे लोग यहाँ पर वीडियोस तो देखते हैं पर सब्सक्राइब नहीं करते, तो आपसे रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब कर दीजिए। एक सब्सक्राइब करने में कुछ नहीं जाना, बल्कि हमारा मोटिवेशन ही और ज़्यादा बढ़ेगा और शायद हम अच्छी खासी वीडियोस आपके लिए और लाते रहेंगे। और दूसरी वीडियोस को जाके देखिए, टेक्निकल को देख लीजिए, आप चाहे तो हमें यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, यहाँ पर चार्ट वगैरह हम डालते रहते हैं, सॉरी ट्विटर पे और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो हम एक एक करके यहाँ पर इंडेक्स के रिलेटेड बातें करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे किससे रिलेटेड, NIFTY 50 से रिलेटेड। देखिए इसके लिए एक रेजिस्टेंस था सामने जो हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा था NIFTY 50 में, तो ये रेजिस्टेंस यहाँ पर इसे यहाँ पर बिल्कुल जा नहीं जा पाया वहां तक, और वहां से यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आता हुआ दिखाई दिया। अठारह हजार जो टच होना था, अठारह हजार को वो टच नहीं कर पाया, और वो भी कितने से रह गया, मुश्किल से यहाँ पर बात करें thirty two points, okay, thirty one, thirty two points यहाँ पर रहता हुआ नजर आया। तो मार्केट में इसी तरीके से काम चल रहा है, ओके, और थर्टी टू भी नहीं, यहाँ पर आठ पॉइंट से केवल यहाँ पर रहा है। आज का जो हाई था उस हिसाब से देखा जाए तो आठ पॉइंट से रहा है। बट आपने कुछ यहाँ पर गौर फरमाया, मैंने आपको टेक्निकल सिखाया है, आपको बताया है। अगर आप हमारी वीडियोस देखते हैं डेली तो मैं आप हर एक चार्ट दिखाता हूँ। तो आज आपने तो कुछ देखा, मार्केट गिरी तो सही, तो गिर के कहाँ पर आई है, गिर के देखिए सपोर्ट के पास आई है, जहाँ से मार्केट में भागना शुरू करी थी।
उसी सपोर्ट के पास से आई है। तो कहने का मतलब क्या है, अभी ये सपोर्ट जिंदा है। तो यहाँ पर जब मार्केट को अगर तेजी करनी है तो यहाँ पर जो इसका हाई है ना, इसे जब तक नहीं निकाल रहा, और इसे इस लाइन को मेन इंपॉर्टेंट लाइन ये है मेरे, मुझे ये लाइन यहाँ पर इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ पर से गिर गया कोई इशू नहीं है, बट ये इंपॉर्टेंट लाइन है अठारह हजार छिहत्तर वाली है। ये लाइन को जब तक नहीं निकाल रहा तब तक अभी मत सोचिए कि मार्केट में तेजी है। इसे तेज ये निकाल देगा तो याद रखिए ऑल टाइम हाई यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देगा। सपोर्ट एज it is बना हुआ है। ओके, अगर ये अपना आज का लो तोड़ दे सत्रह सात सौ दस जो इसका लो था, ओके, यहाँ पर अगर तोड़ देता है तो फिर नीचे आता हुआ दिखाई देगा। तो सबसे पहले फिर ये सत्रह पाँच सौ और उसके बाद सत्रह चार सौ का लेवल यहाँ पर दिखा सकता है। तो यही दो लेवल है जहाँ पर मुझे लगता है कि आता हुआ दिखाई देगा। और उसके बाद एक तरीके से अगर हम देखे जाए तो यहाँ पर ये क्या बनाता हुआ नजर आ रहा है, ये भी एक cup with handle pattern type में ही बनाता हुआ नजर आ रहा है। कैसे, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये पूरा का पूरा एक शोल्डर टाइप में ही है। ओके, ऊपर थोड़ा सा ऑलमोस्ट चलता है, याद रखिएगा, बिल्कुल एग्जैक्ट तो कुछ भी नहीं होता, थोड़ा सा सौ दो सौ पॉइंट, जब इतनी बड़ी रैली की बात कर रहे हैं, इतनी बड़ी इंडेक्स की बात कर रहे हैं, सौ दो सौ पॉइंट चलता है ऊपर नीचे। बट अगर हम देखें तो यहाँ पर एक एक और टारगेट, पहले हमने यहाँ पर टारगेट निकाला था, हम यहाँ पर निकाल रहे हैं। तो यहाँ पर देखेंगे कब बनता हुआ नजर आ रहा है और फिर इसके बाद थोड़ा सा नीचे अगर आता है तो हैंडल बनता हुआ नजर आएगा। और इस कप विद हैंडल पैटर्न के हिसाब से जो टारगेट अभी हमने यहाँ पर उन्नीस हजार छह सौ के आसपास बताए थे, वही टारगेट बड़े होके यहाँ पर कितना हो जाएगा, वही टारगेट बड़े होके और ऊपर जाता हुआ नजर आएगा। तो थोड़ा सा यहाँ पर नीचे ले आते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग इक्कीस हजार के आसपास के टारगेट आते हुए दिखाई देंगे। तो इक्कीस हजार के टारगेट छोटे नहीं होते, इक्कीस हजार के टारगेट बहुत बड़े होते हैं। तो सीधा इंडेक्स तो यहाँ जाएगा, बट आपका जो पोर्टफोलियो है और हरा भरा होता हुआ नजर आएगा। तो थोड़ा सा समझिए, ओके, और उसी के हिसाब से आपको क्या करना है, उसी के हिसाब से ट्रेड लेना है। और ये मार्केट में गिरना एक अच्छी खासी तेजी होने के बाद गिरना लाजमी था, ये हमारे माइंड में ऑलरेडी थी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिए जब आप मार्केट नीचे आ रही थी तो जैसे ही ऊपर जा रहा था आप खुश हो रहे थे कि यहाँ बात देखिए और ऊपर जाएगा और ऊपर जाएगा, बट वो बार बार नीचे जा रहा था, फिर ऊपर जा रहा था तो आप खुश हो रहे थे। तो अब जब यहाँ पर आप खुश हो रहे थे तो यहाँ पर आप जब नीचे जा रहा था तो यहाँ पर दुखी होने वाली बात नहीं है, क्योंकि ये जो खुशी थी ये तो क्षण भंगुर थी, तुरंत खत्म हो रही थी। क्यों? क्योंकि यहाँ से फिर जो इसने और लो बनाया वो एक लो था, वो और ज्यादा पैसे आपके जा रहे थे। बट यहाँ पर जब नीचे जा रहा है ना तो यहाँ पर दुख होने वाली बात नहीं है। यहाँ पर थोड़ा सा नीचे जाने के बाद ये ऊपर जब भागेगा ना, ये जो अपने ऑल टाइम हाई को ये टच कर टच करता हुआ नजर आएगा और उसे भी क्रॉस करता हुआ नजर आएगा, वो वाली यहाँ पर खुशी है। तो इस चीज को समझने की कोशिश करिए। अब बात करते हैं NIFTY MIDCAP की। ये केवल रिट्रेसमेंट है। NIFTY MIDCAP अगेन यहाँ पर गिरता हुआ नजर आया, आज इसने यहाँ पर इस ये लो पर लगाया है। तो कहने का मतलब क्या है, अगेन जब तक ये इसका आज का हाई है उसे यहाँ पर क्रॉस नहीं करता तब तक तेजी नहीं है। तो आज का हाई कितना है, इकतीस हजार पाँच सौ, पाँच छह सौ के आसपास लगा लीजिए, इसे क्रॉस कर दिया तो इसके लिए तो मेन यही है, देखिए ये वाला बत्तीस हजार तीन सौ के आसपास का लेवल, इसे निकालेगा तब जाके यहाँ पर तैतीस हजार दो सौ इकतालीस तक जाएगा। तो NIFTY 50 और मिड कैप तो लगभग एक साथ ही चल रहे हैं, तो इन पे कोई ज्यादा एक एक परसेंट, एक एक डेढ़ डेढ़ परसेंट गिरते हुए नजर आ रहे हैं। इसके लिए सपोर्ट यहाँ पर नजर आ रहा है तीस हजार चार सौ के आसपास, तीस हजार तीन सौ के आसपास का। तो ये सपोर्ट इसके लिए एज इट इज है। ये नीचे आ जाएगा तो अगेन यहाँ पर देखिए क्या चार्ट पैटर्न बनेगा, कप और हैंडल बनता हुआ नजर आएगा। और कप विद हैंडल पैटर्न के हिसाब से मैं अगर इसके भी टारगेट बता दूं तो आप भी यहाँ पर देख के इसके टारगेट से खुश हो जाएंगे कि यहाँ पर मिड कैप में एक बेहतरीन रैली बनेगी, क्योंकि स्मॉल कैप में तो रैली बनती है बट मिड कैप में और अच्छी रैली बनती हुई नजर आएगी। तो यहाँ पर देखिए इसके टारगेट कितने बन रहे हैं, अड़तीस हजार के टारगेट बन रहे हैं और इसने अभी रिसेंट कितने लगाए थे, चौंतीस हजार के आसपास, तैंतीस हजार लगाए थे। तो पांच हजार पॉइंट्स और ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है, जो कि आने वाले एक सवा साल में आता हुआ नजर आ सकता है। तो NIFTY MIDCAP ये केवल रिट्रेसमेंट है, ओके, यहाँ या यहाँ तक आके चीजें रुक जाएगी और फिर ऊपर जाएगी। Nifty small cap, Nifty small cap में इसलिए यहाँ पर ज्यादा ताज्जुब दे रहा हूँ, तवज्जुब दे रहा हूँ, क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिए ज्यादा तेजी हुई नहीं है अभी तक। यहाँ पर जो जो दूसरे NIFTY 50 और मिड कैप जो अपने अपने लगभग ऑल टाइम हाई के आसपास आते हुए दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पर तेजी नहीं हुई है। तो यहाँ पर तेजी होनी अभी बाकी है और जब यहाँ पर तेजी होगी ना तो वो तेजी देखने वाली होगी, इस बात को याद रखिएगा। मैंने आपको बताया था इस लेवल से ऊपर जाएगा तो तेजी होगी, तो उस लेवल के ऊपर गया और आज देखिए क्लोजिंग कहाँ दी है, आज वहीं पर इस सपोर्ट के आसपास आके चीजें रुक गई है। अगर मार्केट गिरती है तो याद रखिए थोड़ी सी मंडे को देखेंगे कि किस तरीके से यहाँ पर सेंटिमेंट है, यहाँ पर DOW JONES किस तरीके से काम करता है, उस हिसाब से हमें देखना पड़ेगा। अगर फिर भी गिरती है तो 9300 के आसपास का लेवल यहाँ पर काफी बेहतरीन है। अदरवाइज यहाँ से तो मुझे जो तेजी में आपने आपको बताया था कप विद हैंडल पैटर्न, उसके हिसाब से सीधे ऊपर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ से बस इस वाली लाइन को क्रॉस करना जरूरी है, जो मैंने आपको कल भी दो तीन दिन पहले ही बताया था। ये लाइन जैसे ही क्रॉस हुई तो यहाँ पर नहीं रुकने वाला है ग्यारह हजार से पहले। तो NIFTY MIDCAP में भी इसी तरीके से आपको काम करना है। अब जब सारे के सारे जब NIFTY 50 गिर रहा है, मिड कैप गिर रहा है, स्मॉल कैप गिर रहा है, तो इंडेक्स देखने की फिर जरूरत ही नहीं है, ऑब्वियस सी बात है। मोस्टली यहाँ पर सारे स्टॉक्स गिरते हुए नजर आए। कुछ स्टॉक्स है जो कि यहाँ पर भाग रहे थे, तो उससे रिलेटेड हमने यहाँ पर ऑलरेडी वीडियो बनाई थी, जैसे कि मैंने आपको कल एक स्टॉक्स दिया था, आज सिगाची दिया है, ये अब तीन वीक पहले भी दिया था, लगभग बीस परसेंट के रिटर्न। आज जेपी मॉर्गन बनाया है, देखिए लग तो लोअर सर्किट जाना चाहिए था बट नहीं लगा, काफी बेहतरीन स्टॉक्स है। ओके, यहाँ पर आईआरसीटीसी भी भागा है, यहाँ पर सोना बीएलडब्ल्यू वहीं पर ही फ्लैट है, एज वेल एज यहाँ पर देखिए रेपको होम, रेपको होम मैंने कल बनाया था और यहाँ पर आप देखेंगे रेपको होम तो कितने टारगेट है, आज 20% भागा है ये शेयर, 20% के रिटर्न है। और यहाँ पर कहाँ दिख रहा है रेजिस्टेंस, यहाँ दिख रहा है दो टू एटी एटी के आसपास, और टू एटी के लेवल को निकाला तो सीधे यहाँ पर जाएगा। और मैंने आपको बता दिया है आने वाले टाइम में ये शेयर लगभग आपके रिटर्न को फाइव टू टेन टाइम्स बना के दे सकता है, इसमें कोई किसी भी तरीके की दोहराई नहीं है। और जिस तरीके के वॉल्यूम आ रहे हैं ना, अच्छे काबिल तारीफ वॉल्यूम है, सब कुछ अच्छा है, सब कुछ बता रखा है, जाके वीडियोस को एक बार देख लीजिएगा। तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है। ओके, चीजें सीखनी है, सीखने के लिए हम यहाँ पर तवज्जो देते हैं कि यहाँ पर सीखे, ताकि आप अब यहाँ पर समझ सके कि एग्जैक्टली मार्केट में चल क्या रहा है। तो ये जो गिरावट आपको लग नजर आ रही है, गिरावट नहीं रिट्रेसमेंट है। सो वीडियो को बने रहने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.